दोस्तों, आज हम एक केस डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक रिपेयर hair transplant का केस है। इसमें जो एंगल थे फ्रंटो टेम्पोरल एंगल वो गलत थे और पेशेंट को काफ़ी आर्टिफिशियल लुक इसमें आ रहा था। इसमें 4000 ग्राफ्ट इम्प्लांट किए गए और 30 ईयर इस पेशेंट की एज थी। एक साल पहले इन्होंने एक transplant कराया था मार्च 2022 में, जिसमें इनको काफ़ी आर्टिफिशियल हेयरलाइन दी गई थी। इस पेशेंट का गोल था हेयरलाइन को नेचुरल बनाना और ओवरऑल हेड पे डेंसिटी को बढ़ाना। आप देख सकते हैं ये है हेयरलाइन जो इनकी ड्रॉ करी गई है, ये प्रीवियस हेयरलाइन से थोड़ी नीचे है और इनका जो फ्रंटो टेम्पोरल एंगल है उस पर कुछ ग्राफ्ट्स थे जिनको हमने आगे रिमूव करने के लिए प्लान किया। क्राउन एरिया भी हमने इनका कवर किया, मिड स्कैल्प में भी इनको ग्राफ्ट्स की रिक्वायरमेंट है और एग्जिस्टिंग ट्रांसप्लांटेड जोन में भी इनको हमने डेंसिटी दी। आप देख सकते हैं काफी अच्छा इनका hair transplant हुआ है, जिसमें डेंसिटी इनको हमने एक अप्रोप्रिएट दी है रिपेयर hair transplant के हिसाब से और इनके पॉइंट एट एम एम पंच इनको यूज किया गया हार्वेस्टेशन के लिए और इनके टेम्पल्स को भी रीडेंसिफाई किया गया, उनके जो मॉल एंगल जो हेयर्स थे उनको निकाला गया और आप देख सकते हैं इनके सारे एस्पेक्ट्स। क्राउन एरिया भी कवर किया गया है जिसमें मॉडरेट डेंसिटी दी गई। हाँ, ये इनका डोनर एरिया था। अब आगे चल के देखते हैं इनका फर्स्ट मंथ का। फर्स्ट मंथ में इनको 70% तक शेडिंग हो चुकी थी। डोनर एरिया फिर भी इनका ठीक लग रहा था, ज़्यादा विजिबल मार्क्स फर्स्ट मंथ के हिसाब से इनको नहीं थे। टेम्पल्स के भी रिसीडिंग हो गई थी। अब फोर्थ मंथ के बाद पेशेंट हमारे पास दोबारा से आए तो हम देख सकते हैं थोड़ी बहुत ग्रोथ इनकी स्टार्ट हो चुकी है ऑल ओवर और टेम्पल्स की तरफ भी इनको ग्रोथ आनी स्टार्ट हो गई है। डोनर एरिया इनका अनडिटेक्टेबल है और काफ़ी रिच डोनर जोन होने की वजह से काफ़ी पहचान पाना मुश्किल है कि कहाँ से इनके ग्राफ्ट हार्वेस्ट किए गए थे। क्राउन एरिया में थिनिंग अभी दिख रही है। क्राउन एरिया में सबसे लास्ट पे रिजल्ट आता है क्योंकि सारे हेयर्स मल्टी एंगुलेटेड होते हैं। नाइन मंथ्स के बाद पेशेंट हमारे पास आए हैं और ये इनका जो रिजल्ट था ये लाजवाब था। जो इनके टेम्पल्स थे बहुत ही नेचुरल लग रहे थे और इनका जो डेंसिटी है ओवरऑल काफ़ी अच्छी आई थी। पहचान पाना मुश्किल था कि ये एक रिपेयर hair transplant है और फ्रंटो टेम्पोरल एंगल जहां से कुछ ग्राफ्ट हार्वेस्ट किए गए थे वहां पर भी काफ़ी अच्छे से वो हेयरलाइन का जो इनका फ्रंटो टेम्पोरल एंगल है वो मर्ज हुआ है। इसी तरह के जो केसेस हैं जिसमें जो पेशेंट हैं अपने होप खो बैठते हैं कि अब इनका hair transplant ठीक नहीं हो पाएगा, तो उनके लिए एक आशा की किरण है। हम इस तरह के केसेस को काफी अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। डोनर एरिया में भी देख सकते हैं इनको डेंसिटी अच्छी आ चुकी है। अभी भी पेशेंट के पास इतना डोनर जोन है, फ्यूचर में भी कोई अगर transplant करना पड़े तो उसके लिए भी हमारे पास डोनर एरिया अवेलेबल है। अगर काफी गौर से इनकी हेयरलाइन देखें तो अभी भी वो अनडिटेक्टेबल है और सिंगल हेयर फॉलिकल्स का यूज किया गया था। काफी नेचुरली इनका जो हेयर्स के एंगल हैं वो मर्ज हुए हैं। Thank you.